यानी पार्टी चाहती थी nitish kumar पीएम बने और वो पीएम का चेहरा भी बने इंडिया गठबंधन में, इस योग्य भी हैं, लेकिन किसी ने उनकी बात नहीं मानी, उनके खिलाफ साजिशें की गई गठबंधन में और इसीलिए आप गठबंधन से अलग हो गए।
वो और वो इस योग भी हैं।
ओके, यानी पद के लिए।
और राजनीति में हम कोई संन्यास के लिए तो आए नहीं है, और पद की इच्छा किसको नहीं है,
सम्राट चौधरी कह रहे हैं, डिप्टी सीएम, jdu को तोड़ने की कोशिश की जा रही थी।
लेकिन हमारे कुछ एमएलए से कॉन्टैक्ट हुआ, ये मैं आपके चैनल पे कहना चाहता हूं।
ओके, कितने एमएलए से कांटेक्ट किया गया?
जितने आवश्यक हों तोड़ करके सरकार बनाने के लिए,
कितने? आठ, उनको तो आठ ही चाहिए।
उतने भी जितने भी हैं, अब वो हमने पहल की, हमने की,
तो पहल किसने की थी ये? आपने की थी, यानी सम्राट चौधरी सही कह रहे हैं।
और कोई गलत नहीं कह।
आप देख रहे हैं news 24, आपके साथ मैं हूं Manak Gupta. आज Chai Wala Interview jdu के nitish kumar के मुख्य सलाहकार और मुख्य प्रवक्ता kc tyagi का, जो कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों के सदस्य रह चुके हैं, 50 साल से ज्यादा का राजनीतिक अनुभव है और nitish kumar के कभी-कभी राइट हैंड भी कहे जाते हैं। आपका स्वागत है kc tyagi जी Chai Wala Interview में।
Thank you very much.
चाय तो बड़ी अच्छी लगेगी आपको, लेकिन मेरे सवाल तीखे होंगे त्यागी जी। मुझे पता है आपका 50 साल का अनुभव है, लेकिन फिर भी आप तैयार हैं?
और जितने तीखे congress वाले पूछ रहे हैं उतने तो नहीं पूछेंगे।
<laughs> उससे ज्यादा भी हो सकते हैं।
अच्छा ठीक है।
त्यागी जी, आज जब आप मेरे साथ चाय पी रहे हैं तो आज बता दीजिए, आखिर ऐसा क्या हो गया कि आपको 10 साल में चौथी बार यू टर्न मारना पड़ा और वापस bjp के साथ आना पड़ा?
नहीं, अचानक नहीं हुआ, इसकी भी लंबी कहानी। हमारी प्रतिबद्धता को सराहिए कि हमने rahul gandhi जी के बराबर में केजरीवाल जी को बैठाया, हमने खड़गे जी के बराबर में ममता जी को बैठाया। अब तकरार की जो मूल वजह है वो भी मैं आपको बता दूं। जब दिल्ली में अशोका होटल में मीटिंग हुई है, जिसको आप लोगों ने भी कवर किया था, ममता जी पहली शाम को दिल्ली आती हैं, केजरीवाल जी के यहाँ चाय पीती हैं, दोनों की जॉइंट कॉन्फ्रेंस होती है, प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, जिसमें दोनों नेता पब्लिकली एडमिट करते हैं कि नहीं, हम लोगों ने तय किया है, कोई चेहरा नहीं होगा। अगले दिन अशोका होटल में मीटिंग है, मीटिंग चल रही है, अचानक ममता दीदी खड़ी हो जाती हैं और संबोधित करने लगती हैं कि हमारा ऐसा विचार है कि खड़गे जी से बेहतर चेहरा कोई और नहीं हो सकता, लिहाजा गठबंधन को इनका चेहरा बनाना चाहिए। न शरद पवार से बात है, न अखिलेश यादव से बात है, न स्टालिन से बात है, न nitish kumar से बात है, और उसको सपोर्ट करते हैं केजरीवाल जी। हमें इसमें पैटी इंट्रिंग्स और मैनिपुलेशन की बू आती है।
आपको अगर उनको बनाना भी, वो अच्छे बड़े बढ़िया भले आदमी हैं, हमें कोई ऐतराज नहीं है, शेड्यूल कास्ट के बड़े नेता हैं, लेकिन आप इस पर सर्वानुमति बनाइए। nitish kumar का नाम जब आता है तब तो आप कहते हैं rahul gandhi की सर्वानुमति नहीं बन रही है, ममता जी नहीं मान रही हैं, इनके नाम पर कहाँ स्वीकृति थी।
ममता जी ने,
हमें ऐसा महसूस हुआ कि हम तो जेन्युइनली गठबंधन बनाने के प्रयास में लगे हुए हैं और वो गठबंधन के नेतृत्व को हड़पने की तलाश में। ये भी मैं आपसे कहना चाहता हूं, ये वो दिन है जब कष्ट बढ़ता है, जब दूरियां बढ़ती हैं।
ठीक है, उसके बाद आइए ना, उसके बाद की कहानी बताइए,
उसके बाद जो है
वर्चुअल मीटिंग वाली बात।
अब वर्चुअल मीटिंग जब होती है तो उस दिन ये सुरसुराट है और हमको भी एक दो जगह से कम्युनिकेट है कि शायद nitish kumar जी आज संयोजक होंगे
हाँ, हम्म,
और खड़गे जी अध्यक्ष होंगे। आप सब लोगों के चैनल पर चला हुआ। जब ये चर्चा जोर पकड़ती है तो rahul gandhi जी खुद कहते हैं कि इनके नाम पर सर्वानुमति नहीं, ममता दीदी से बात करनी, ममता दीदी की सरकार को बर्खास्त किया जाए, ये अधीर रंजन चौधरी एक दिन पहले मांग कर रहे हैं। क्या फ्रेंडशिप है? हमने तो राजनीति में इतने अंतर्विरोधों में कभी नहीं काम किया है। वो कह रहे हैं आर्टिकल 356 का मिसयूज करो, सोशलिस्ट इसके खिलाफ रहे जिंदगी भर। हम तो खुद ममता की के लिए कह रहे हैं कि नहीं सरकार बर्खास्त मत कीजिए, लेकिन इतने अंतर्विरोधों में राजनीति भाई माफ करना congress पार्टी के लोग कर सकते हैं।
हम्म, ठीक है,
और ये गठबंधन यूं भी बहुत अंतर्विरोधों से भरा हुआ था।
हम्म, तो ये जब सब चल रहा था tyagi जी, आप जहर के घूंट पी रहे थे क्या?
गुजरात की हाँ, जहर की घूंट पी रहे थे क्योंकि बड़े लक्ष्य में लगे हुए थे। उस समय यह था कि भारतीय जनता पार्टी से हमारी कुछ सवालों पर नाराजगी थी, असहमति थी, जब विपक्ष में तो वहां ईमानदारी रहनी चाहिए।
ओके, तो वर्चुअल मीटिंग में जब rahul gandhi ने ममता बनर्जी से पूछेंगे ये कहा, तब आपको लगा कि हमारा अपमान हुआ, नीतीश जी का अपमान।
हाँ, अपमान हुआ, नेग्लेक्टेड हुए और एक कॉन्स्पिरेसी हुई congress पार्टी के द्वारा इसका नेतृत्व हड़पने की, ग्रैबिंग की।
पर ममता बनर्जी ने ऑब्जेक्ट किया था, इसमें rahul gandhi की साजिश कैसे हुई?
rahul gandhi ऐसा है, ऐसा है कि ममता ने भी कोई पब्लिकली नहीं कहा था, ये वर्जन था जो rahul gandhi कम्युनिकेट कर रहे थे।
वो तो आपस में खुद ही लड़ रहे हैं। अच्छा, तो क्या उ-, क्या उसी दिन आपने तय कर लिया था कि अब इंडिया गठबंधन छोड़ देंगे?
उसके बाद हमारे लिए उसमें कोई भूमिका इसलिए नहीं बची, हमें लगा nitish kumar जी मीटिंग को संबोधित कर रहे हैं और डीएमके के एक नेता खड़े हो जाते हैं कि इसका ट्रांसलेशन हिंदी में करो, दिस वाज वेरी इंसल्टिंग।
हिंदी तो राष्ट्रभाषा है। महात्मा गांधी ने कहा कि मैं एक दिन के लिए भी तानाशाह बनूं तो हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाऊं।
पर वो दक्षिण वालों को कहाँ हिंदी आती है? बहुत सारे नेता हैं जिनको नहीं आती है। इसमें क्या गलत था कि कह दिया उन्होंने ट्रांसलेट कर दो तो?
उसके लिए आप इंस्ट्रूमेंट लगाइए, संसद के अंदर लगे हुए आप किसी इतने बड़े लीडर को ह्यूमिलेट कैसे करेंगे?
अच्छा, तो फिर ये किस दिन आपने ये डिसाइड कर लिया कि भाई अब हो गया?
नहीं, आपको याद होगा नीतीश जी और लालू जी उस मीटिंग में से जल्दी चले आए थे।
हाँ।
और उसकी देखिए, इस इस मीटिंग के तो, इस मूवमेंट के तो, इस गठबंधन के तो निर्माता निर्देशक nitish kumar जी।
हम्म। नहीं, मैं इसीलिए पूछ रहा हूं आपसे।
हाँ, नहीं मैं बताऊं, हाँ। आपस में इन नेताओं की बोलचाल भी नहीं थी। केजरीवाल जी ने जब congress पार्टी के नेताओं के दफ्तरों पे छापे लगे, उन्होंने कहा इन सोनिया जी को इन सबको जेल जाना चाहिए। Do you remember?
हम्म। बिल्कुल
हम तो तब भी तलख नहीं थे उस नेतृत्व के लिए।
नहीं, वो मैं समझ गया, वो जो आप कह रहे हैं अंतर्विरोध थे और आज भी हैं, उसमें हाँ। कोई दो राय नहीं है। पर किस दिन आपने ये तय कर लिया?
उसी दिन हाँ, काम नहीं चलेगा,
वर्चुअल मीटिंग जिस दिन हुई थी? ओके, तो मतलब आप ये पूरी तरह से कह रहे हैं कि इसके लिए congress ही जिम्मेदार है,
सिर्फ और सिर्फ। और हमारे मानना है, हमारा ये मानना है, अब तो कई तरह की चीजें उभर करके आ रही हैं।
tejaswi yadav की? हाँ। हाँ।
अब तो जयराम रमेश कह रहे हैं कि लालू जी और tejaswi yadav हमें पहले ही कह चुके थे।
हम्म।
इसका मतलब lalu yadav और tejaswi yadav का भी मन साफ नहीं था। अगर जयराम रमेश की बात पे यकीन करें।
ओके, पर rjd के नेता tejaswi yadav, तेज प्रताप यादव या फिर उनके सारे मंत्री या विधायक या लालू जी, वो सरकार चलाने में कोई दखल तो नहीं दे रहे थे, तंग तो नहीं कर रहे थे?
नहीं, अगर आपको याद हो, और आपका चैनल भी कई बार चला चुका है, जो उनके शिक्षा मंत्री थे, कभी राम को लेकर के, कभी सनातन धर्म को लेकर के, कभी हिंदुओं के पुरखों के बारे में जिस तरह की बयानबाजी कर रहे थे, वो तो जरूर असहज थी, और जिसकी वजह से nitish kumar जी ने चंद्रशेखर का शिक्षा का विभाग भी बदला था। उन्होंने वो सवाल उठाने शुरू कर दिए जो उत्तर भारत की राजनीति और राम मंदिर वाले पर भी आ जाइए। मैं आज भी आपके चैनल पे कहता हूं, हम राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद के सवाल पर किसी भी आंदोलन के पक्षधर नहीं थे, हमने उसको सपोर्ट नहीं किया, लेकिन जो अदालत का फैसला है वो सबको स्वीकार होगा।
ठीक है, हाँ,
किसी समाजवादी नेता ने, इवन किसी मुस्लिम संगठन ने भी नहीं कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला वो गलत है।
तो जाना चाहिए था प्राण प्रतिष्ठा में।
उसी पे आ रहा हूं मैं।
हाँ,
जब उन्होंने इनवाइट किया तो congress पार्टी के नेताओं के वक्तव्य ऐसे थे जैसे कि वो प्राण प्रतिष्ठा में जाने से ज्यादा राम के विरोधी हैं, सनातन के विरोधी हैं, उससे भी हमारे गठबंधन की एक्सेप्टेबिलिटी और क्रेडिबिलिटी खराब हुई। ऐसे वक्तव्य नहीं देने चाहिए थे, लेकिन ऐसे सवाल कैसे सामूहिक नेतृत्व में एक व्यक्ति देता है, ये हमारी समझ से बाहर।
इतने इतने सारे जहर के घूंट आप त्यागी जी, आपकी पार्टी और आपके नेता पीते रहे और बने रहे उस गठबंधन में।
ऐसा है कि इसके हम निर्माता थे, ये हमारा चाइल्ड था, ये हमारा बेबी था।
प्रधानमंत्री बनना चाहते थे nitish kumar,
कोई बुरी बात नहीं, उससे ज्यादा काबिल आदमी, उससे ज्यादा ईमानदार आदमी, उससे ज्यादा देशभक्त आदमी, उससे ज्यादा परिवार विरोधी और उससे ज्यादा ईमानदार जिस
कन्वीनर बनना चाहते थे, पीएम का चेहरा बनना चाहते थे।
हाँ बनना चाहते थे। मैं भी चाहता हूं कि वो बनते तो और अच्छा होता, चूंकि ना तो उनको ईडी का डर है, ना इनकम टैक्स का डर है, ना पीएमएलए का डर है, ना सीबीआई का डर है, तो क्या दिक्कत है बनने में? जिसको बनाओगे अगले दिन उसके घर पे ईडी आके छापा मारेगी, क्योंकि उसने भ्रष्टाचार किए हुए, nitish kumar ने तो कोई ऐसा काम नहीं।
अब तो विपक्षी कह रहे हैं हो सकता है कि आपको ईडी का डर दिखाकर अपनी तरफ bjp ले गई हो।
कहने को कुछ भी कहिए, अगर ऐसा होता तो एक स्टेज ये थी कि narendra modi जी के सबसे मुखर विरोधी nitish kumar थे, याद करो 2014, तो एक दिन भी क्यों नहीं छापा लगा?
हम्म। तो मतलब चलिए आपकी दाद दे रहा हूं त्यागी जी, मैं आपकी दाद दे रहा हूं, आपने बहुत ईमानदारी से कम से कम ये तो माना कि हां nitish kumar पीएम बनना चाहते थे, हां वो पीएम बनने लायक थे,
नहीं, डिस्पर nitish kumar नहीं, हम चाहते थे, हमारी पार्टी चाहती
पार्टी चाहती थी, वही मतलब, यानी पार्टी चाहती थी nitish kumar पीएम बने और वो पीएम का चेहरा भी बने इंडिया गठबंधन में, इस योग्य भी हैं, लेकिन किसी ने उनकी बात नहीं मानी, उनके खिलाफ साजिशें की गई गठबंधन में और इसीलिए आप गठबंधन से अलग हो गए।
वो, और वो इस योग भी हैं।
ओके, यानी पद के लिए।
और राजनीति में हम कोई संन्यास के लिए तो है नहीं है, और पद की इच्छा किसको नहीं है। तो एक नेता का नाम बताया जाए।
तो त्यागी जी इसका मतलब गए जो थे bjp छोड़कर वो इसी पद के लिए गए थे क्या?
नहीं, गलत बात।
फिर किस लिए गए थे?
जिस दिन गए थे उस दिन तो अंधेरा था।
तो किस लिए गए थे फिर?
गए थे एक राजनीति के विकल्प के रूप में तलाश करने के लिए, प्रयोग करता आदमी।
क्यों bjp से क्या दिक्कत हो गई थी?
हम तो एग्रीकल्चर कम्युनिटीज के आदमी हैं।
हाँ।
किसान जब फसल बोता है एक साल नहीं होती, दूसरा बीज इस्तेमाल करता है।
हाँ, तो bjp से क्या दिक्कत हो गई थी ऐसी?
We are from the agri. BJP से दिक्कतें होगी थी, उसका उल्लेख कर करके मैं उन सवालों को दोबारा नहीं खड़ा करना चाहता। नेशनल लीडर से कोई दिक्कत नहीं थी, स्थानीय स्तर पर कुछ दिक्कत थी जिसका उल्लेख करना अब जरूरी नहीं।
bjp कमजोर कर रही है, हमारी पार्टी को तोड़ रही है, हमको 45 पे ले आई, हमारे खिलाफ चिराग पासवान के उम्मीदवार खड़े कर दिए।
उसको लेकर के, उसको लेकर के भी मैं छिपाना नहीं चाहता, हमारी पार्टी नाराज भी थी, निराश भी थी।
हाँ।
अगर bjp चाहती बड़ी पार्टी के रूप में तो चिराग पासवान ने जितना नुकसान किया था नहीं कर पाती, ये हमारा मानना था।
हाँ, सबसे बड़ी यही वजह थी क्या bjp का साथ छोड़ने की?
ये बहुत बड़ी वजह है कि हम 90 के 45 पे आ गए।
और इसके अलावा और कोई वजह भी थी त्यागी जी?
नहीं, बड़ी वजह यही थी, क्योंकि जब आप एक गठबंधन में चुनाव लड़ते हो और bjp बड़ी पार्टी है, और अब तो चिराग पासवान ने कबूल कर दिया,
बड़ी वजह यही थी। हम्म, अब वो नाराजगी दूर हो गई bjp से।
हो जानी चाहिए।
सम्राट चौधरी कह रहे हैं, डिप्टी सीएम, jdu को तोड़ने की कोशिश की जा रही थी। क्या इस बात में दम है त्यागी जी? क्या आपकी पार्टी को तोड़ने की कोशिश हुई?
ये तो ये तो मैं चार पांच दिन पटना में रहा हूं और पार्टी के कई सीनियर लीडर ऐसा महसूस करते हैं कि लालू जी के दिमाग में जरूर ऐसा कोई चक्र चल रहा था कि बेटे को जल्दी मुख्यमंत्री बनाया जाए और चाहे उसके लिए जनता दल यू में ही क्यों ना टूट फूट करनी पड़े। ये मैं पटना के पॉलिटिकल सर्कल्स में सब जगह, सड़कों पे, समाचार पत्रों के दफ्तर में सब जगह चर्चा थी। ये चर्चा अगर हमारे और nitish kumar जी के कान तक गई है तो हमारा चौकन्ना होना और कुछ प्रिवेंटिव कदम उठाना जरूरी और आवश्यक है।
त्यागी जी बहुत खरी खरी कह रहे हैं और ईमानदारी से अपनी बात कह रहे हैं। इसका मतलब ललन सिंह को जो अध्यक्ष पद से हटाया था वो इसीलिए हटाया था त्यागी जी?
ललन सिंह जी खुद इस्तीफा देना चाहते थे। मुंगेर का लोकसभा का चुनाव है और वो कई चुनाव पहले भी जीत चुके हैं। उन्होंने पांच बार नीतीश जी को कहा कि मैं इस पद पर नहीं रहना चाहता हूं। ललन जी को लेकर के जो चर्चाएं अफवाहें हैं उस पर मैं विराम लगाता हूं, लेकिन हमारे कुछ एमएलए से कॉन्टैक्ट हुआ, ये मैं आपके चैनल पे कहना चाहता
ओके, कितने एमएलए से कांटेक्ट किया गया?
हूं। जितने आवश्यक हों तोड़ करके सरकार बनाने के लिए।
कितने? आठ, उनको तो आठ ही चाहिए।
उतने भी जितने भी हैं, लेकिन, लेकिन वो ये भूल गए कि आठ एमएलए जब टूटेंगे तो स्पीकर जो से या वैसे उनकी मान्यता भी खत्म हो जाएगी।
और ये पर स्पीकर तो rjd के थे।
हाँ, तो कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस पैदा होगा।
हाँ, तो ये, ये किया गया है पूरा।
प्रयास किया गया है।
और आपको कैसे पता चला? क्या उन एमएलएज ने बताया जिनको कांटेक्ट किया गया?
कोई चीज राजनीति में देखिए ऐसा है, कोई चीज छिपती नहीं है। एक तो हम लोग जो फोन पर बात करते हैं वो भी नहीं छुपती है, घरों में लोगों के आवागमन होते हैं वो भी कोई नहीं छुपती है। और आप पटना में अपने संवाददाता से पूछिए आज शाम को, बहुत जोरों की चर्चा थी कि जल्दी ही tejaswi yadav मुख्यमंत्री बनेंगे और हमारे एमएलए से कुछ से बातचीत हो गई है।
हम्म, मतलब
तो जब आप साथ काम कर रहे हो, ईमानदारी से करिए, उसमें ट्रीचरी बेईमानी की कोई जगह नहीं।
क्या, क्या सांसदों को भी अप्रोच किया गया था?
नहीं, सांसदों को नहीं, चूंकि सांसदों को करके क्या करेंगे, उनका तो एक भी सांसद लोकसभा में नहीं है। हाँ।
आपके सांसदों की राय शायद, राय शायद अलग थी। खबर यह आ रही है वो चाहते थे कि bjp के साथ चला जाया जाए, वो अलग दबाव बना रहे थे नीतीश जी पर। क्या ये सच है?
देखिए, एक तो नीतीश जी के बारे में एक चीज समझ लीजिए, जिसको परिवार पालना हो, जिसको डिस्प्रपोर्शनेट एसेट इकट्ठे करने हो, वो डरे राजनीति में। Nitish Kumar जी पे एसेट ही नहीं है, डिस्प्रपोर्शनेट की बात छोड़ दीजिए। एक लोक लाज में जितना वो जिया है, मैं इन सारे नेताओं के साथ काम किया है, इतना कोई नहीं जिया। उस पर कोई लांछन ना लगे, उस पर कोई आरोप ना लगे, इसके लिए वो बहुत मर्यादित होकर जिया है। उसी की वजह है कि जब bjp के साथ आते हैं तो bjp उन, उनके साथ सम्मान से व्यवहार करती है, कांग्रेसी और rjd के साथ जाते हैं तो वो भी उनके साथ अच्छा व्यवहार करती है। जिसको आप कह रहे हैं पलटू राम, जिसको आप कह रहे हैं दल बदल, उसके बाद भी उसकी रेस्पेक्टेबिलिटी इतनी भी कम नहीं हुई है।
आज तो congress पार्टी कह रही है, tejaswi yadav भी कह रहे हैं थके हुए सीएम थे, हमने उनसे काम कराया, 24 का चुनाव आने दीजिए, 25 का आने दीजिए, खत्म हो जाएँगे वो, क्रेडिबिलिटी बची ही नहीं है उनकी।
वो हर बार कहते हैं, मैं किस congress पार्टी की बात करूं, मैं जरा इस पे भी आपसे बात कर लूं। बारह राज्य ऐसे हैं, तेरह, इस अंतर्राष्ट्रीय पार्टी का एक भी एमपी नहीं है। आंध्रा, चंडीगढ़, दादर नगर हवेली, दिल्ली, गुजरात, हिमाचल, जम्मू कश्मीर, नागालैंड, राजस्थान, सिक्किम, त्रिपुरा, उत्तराखंड। एक। दूसरा, बावन एमपी हैं, जिसमें से इकतीस एमपी तीन राज्य से हैं, केरला पंद्रह, पंजाब आठ, तमिलनाडु आठ और बाकी से और हैं। अब गठबंधन का जो स्वरूप क्यों खराब हो रहा था? हरियाणा में जो उनके आधार क्षेत्र हैं, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, गुजरात में, आपके तेलंगाना में, हिमाचल में, उत्तराखंड में और कर्नाटक में एक भी सीट किसी को नहीं देंगे, एक भी।
ये कहा है उन्होंने,
हाँ, कह दिया उन्होंने कि कोई कॉम्प्रोमाइज। हाँ, ये भी उन्होंने कहा कि हम सारी सारी bjp को दे देंगे। दिल्ली, हरियाणा में दस की दस bjp, राजस्थान पच्चीस की पच्चीस bjp, हैं?
बांटेंगे नहीं।
हिमाचल पांच की पांच, उत्तराखंड चार की चार, लेकिन सहयोगी को नहीं देनी। नंबर दो, यूपी में एक एमपी है, बीस सीट चाहिए। बिहार में एक एमपी है, आठ सीट चाहिए। पश्चिमी बंगाल में दो एमपी हैं, दस सीट चाहिए। एक सीट वहां पर है महाराष्ट्र में, वहां पे चौबीस सीट चाहिए। तो ये जो, ये जो गठबंधन को हड़पने की उनका मन था, ये भी एक बड़ा, और ये हमारा नहीं है, नहीं हमारा नहीं है, सपा अंदर खाने बहुत नाराज है। ममता खुद ही कह चुकी है कि पूरे देश में अलायंस करूंगी। ममता जी का जनाधार जम्मू कश्मीर में भी है ना, तो पंजाब में भी है, लेकिन वहां नहीं करूंगी।
हैं?
हाँ।
अच्छा, शिवसेना का उसका भी यही हाल है। और अभी तो लड़ाई rjd और congress में भी होगी बिहार को लेकर के।
अब त्यागी जी आप बार बार देखिए congress को जिम्मेदार बता रहे हैं, बेचारे tejaswi की क्या गलती है? tejaswi yadav आज कह रहे हैं कि बताइए हमने तो हमेशा उनका सम्मान किया, हमारी क्या गलती है?
हम भी लालू, हम भी लालू जी का सम्मान करते हैं और अपने भतीजे को बहुत प्यार करते हैं।
आए, हमारा इस्तेमाल किया और चले गए, बस इतना ही।
बता तो दिया, ये कोई कम है क्या?
उन पर आपको दया नहीं आ रही?
नहीं, दया तो एक,
उनके, उनसे आपको हमदर्दी नहीं हो रही त्यागी जी?
किस बात के लिए भाई?
वो डेढ़ साल आपने, आपने कहा 25 का चुनाव उनके नेतृत्व में लड़ा जाएगा, वो मुख्यमंत्री बनेंगे।
ये कहां घोषणा हुई?
नीतीश जी ने कहा अगला चुनाव tejaswi जी के नेतृत्व में होगा।
घोषणा नहीं, अगला है उनका, बिल्कुल ठीक बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हाँ
जो कमिंग लीडरशिप है rjd की, उसके स्वाभाविक नेता वो हैं। और अगर गठबंधन रहता है तो हूं आफ्टर नीतीश, ये, ये हमसे इसका इनकार किया।
हाँ, तो अब सोचिए जरा, आप इधर आ गए, अब tejaswi yadav बैठे रह गए।
अब ये, ये क्यों नहीं मा-, पूछते आप हमसे कि हम इधर क्यों आए?
हाँ बताइए ना।
बताया ना आपको, इतनी देर से बता रहे हैं।
<laughs> bjp से क्या समझौता हुआ है त्यागी जी? जैसे सम्राट चौधरी ये कह रहे हैं कि वो संजय झा आए थे हमारे पास प्रस्ताव लेके, हमने मान लिया।
देखिए, देखिए वो घटनाक्रम आपके टेलीविजन पे चल चुका है। नीतीश जी ने इस्तीफा दिया, उसके बाद प्रधानमंत्री से भी उनकी वार्ता हुई, उसके बाद bjp की लेजिस्लेटिव पार्टी की मीटिंग हुई, उसमें संजय झा जी ने प्रस्ताव दिया, उन्होंने स्वीकार किया, nda की बैठक हुई, उसने नेता चुना, वो गवर्नर के पास गए, उस जो संवैधानिक प्रक्रिया का हिस्सा वो है।
तो पहल किसने की थी ये?
हमने पहल की, हमने की,
आपने की थी, यानी सम्राट चौधरी सही कह रहे हैं?
और कोई गलत नहीं कह रहे। हम अब प्रस्ताव लेके तो संजय झा जी गए थे bjp के पास। और दूसरा है, जब दोस्ती होती है तो ऐसा नहीं है कि एक ही आदमी ने हाथ बढ़ाया हुआ है, अगर दूसरा हाथ खींच लेगा तो दोस्ती नहीं होगी।
हाँ जाहिर है। तो क्या समझौता हुआ है अब त्यागी जी?
यही कि बिहार को इसकी ऊंचाइयों पे ले जाना है।
हम्म, लोकसभा चुनाव मिलकर लड़ेंगे,
वहां, वहां पर जो नौकरियों का काम शुरू हुआ है, वहां पे जो विकास के काम शुरू हुए हैं, उसको और आगे बढ़ाना है।
मिलकर लोकसभा का चुनाव लड़ा जाएगा।
लड़ेंगे।
ओके, चिराग पासवान भी इसी गठबंधन में होंगे।
देखिए, फिर वही सवाल पैदा होते हैं। हम तो bjp के साथ जब पिछली बार लड़े थे, 16 सीट जीते थे, एक पर नंबर 2 रहे थे।
ठीक है,
समझौता एलजेपी का bjp के साथ है, हमारे साथ तब भी नहीं था।
ओके, ठीक है, ओके,
उस समय भी चिराग पासवान जी को हमने कम्युनिकेट किया था और माननीय गृह मंत्री सिंह जी से जो उनकी आखिरी मीटिंग हुई है उसमें भी यह था कि उनको bjp से तालमेल करनी।
ठीक है, ओके, मैं समझ गया। पिछली बार की तरह बिल्कुल वैसे ही हो जाएगा। इस बार 40 में से कितनी सीटें जीत लेगा nda?
40 की 40, 39 तो पिछली बार भी जीती थी।
40 की 40 आ जाएंगी, जनता स्वीकार कर लेगी ये यू टर्न एकदम से?
हाँ, 40 की 40 जनता स्वीकार कर चुकी है। ये यू टर्न या वो टर्न नहीं है, these are the right turn.
अच्छा ठीक है, ओके। तो, अ, इसका मतलब ये तय है ना, अब 24 के बाद प्रधानमंत्री मोदी जी ही बनेंगे त्यागी जी?
कहने की बात ही नहीं है। वो सर्वमान्य नेता हैं।
गठबंधन के पहले से भी, और हम तो NDA में, NDA के संस्था, और सुन लीजिए NDA के संस्थापक हम हैं। जॉर्ज फर्नांडीज जब जब चौदह दिन की सरकार नहीं काम कर पाई थी अटल जी की, तो उसके बाद NDA बना है और जॉर्ज उसके कन्वीनर थे।
ओके।
और जब उन्नीस सौ पिचानवे या छियानवे में जब जॉर्ज फर्नांडीज बीमार थे तो आडवाणी जी उनके पास गए थे कि आप हमारी रैली में आइए मुंबई वाली में। Nitish Kumar was the first leader जो उस रैली में जाते हैं।
ओके। <laughs> त्यागी जी, बहुत मजा आया आपके साथ इस Chai Wala Interview में, और मैं आपका धन्यवाद कर रहा हूं कि आपने एकदम दिल से, ईमानदारी से हर सवाल का जवाब।
Thank you very much.